नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका S P N nine news में। देखिए, आदित्य यादव को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे थे, जिसका जिक्र मैंने आपसे पहले किया था कि आदित्य यादव को जो है अखिलेश यादव लखनऊ का मेयर बना सकते हैं, लेकिन अभी खबरों से पता चला है कि आदित्य यादव का नाम बहुत पीछे रखा गया है। निकाय चुनावों में अखिलेश यादव परिवार के इतर जो है टिकट देने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि अखिलेश यादव कोशिश कर रहे हैं कि परिवारवाद की राजनीति को खत्म करके, यानी कि परिवारवाद की राजनीति का जो दाग अखिलेश यादव पर लगता है उसके इतर किसी बाहर के व्यक्ति को, किसी बाहर के नेता को टिकट दिया जाए, क्योंकि लगातार मायावती, लगातार राजा भैया, लगातार जयंत चौधरी, लगातार चंद्रशेखर आजाद जो अखिलेश यादव के साथ जुड़ रहे हैं, इससे यही पता लग रहा है कि अब इन्हीं का कोई उम्मीदवार जो है लखनऊ के मेयर के लिए तैयार किया जाएगा। लेकिन आदित्य यादव साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आए हैं कि मेरे पिताजी की बात को खारिज करने का मतलब ये है कि पिताजी की पार्टी में कुछ भूमिका ही नहीं है। इनका कहने का मतलब ये है कि भैया का जो फैसला होगा, अखिलेश यादव का जो फैसला होगा वो अटल होगा, लेकिन मेरे पिताजी को आगे रखने का काम भैया पूरी जोर शोर से कर रहे हैं। लेकिन चाचा शिवपाल, यानी कि चाचा शिवपाल ये कहते हुए नजर आए हैं कि आदित्य की बातों पर ध्यान ना दिया जाए, आदित्य अभी राजनीति में नया है, लेकिन अखिलेश यादव के फैसले अहम फैसले हैं और अखिलेश यादव का फैसला जो है वो सबसे महत्वपूर्ण रहेगा निकाय चुनाव को लेकर। लेकिन आदित्य यादव यहीं शांत नहीं होते हैं। आदित्य यादव पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं डिंपल भाभी से, यानी कि आदित्य की भाभी से उनकी बात हो सके और यहां पर पूरी कोशिश की जाए कि अगर उत्तर प्रदेश के निकाय चुनाव में उनको मेयर का टिकट नहीं दिया जाता है तो मैनपुरी से कोई बड़ी जिम्मेदारी मिले, या फिर उनको कहीं निकाय चुनाव में ऐसी जिम्मेदारी दी जाए ताकि आदित्य यादव को एक राजनीति कैरियर का भविष्य के तौर पर देखा जाए। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि अखिलेश यादव परिवारवाद का दाग क्यों मिटाना चाहते हैं? अखिलेश यादव क्या बी जे पी से डरते हैं? क्या अखिलेश यादव बी जे पी की बातों को दिमाग में रखते हैं? क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा कांग्रेस पार्टी ने भी यही किया था। कांग्रेस पार्टी ने अपना अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को बनाया था। क्यों? क्योंकि बी जे पी लगातार कहती थी कि कांग्रेस तो परिवारवाद की राजनीति करते हैं, कांग्रेस के अंदर तो आंतरिक कलह है। लेकिन कहीं ना कहीं अब अखिलेश यादव कोशिश कर रहे हैं कि परिवारवाद की राजनीति खत्म हो और दिल्ली ये सॉरी लखनऊ में जो है उनका मेयर बैठ सके। लेकिन आदित्य यादव को लेकर अखिलेश यादव क्या फैसला सुनाएंगे तो वक्त ही तय करेगा। आपको क्या लगता है, क्या आदित्य यादव को लखनऊ से मेयर का टिकट मिलेगा? आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए S P N nine news.